व्यवस्ता विवरन अध्याय बीस व्यवस्ता विवरन अध्याय बीस जब तू अपने शत्रों से युद्ध करने को जाए और घोडे, रात और अपने से अधिक सेना को देखे, तब उनसे न डरना, तेरा परमिश्वर यहोवा, जो तुझको मिस्र देश से निकाल ले आया ह वह तेरे संग है, और जब तुम युद्ध करने को शत्रों के निकट जाओ, तब याजक सेना के पास आकर कहे, हे इस्राइलियो, सुनो, आज तुम अपने शत्रों से युद्ध करने को निकट आये हो, तुम्हारा मान कच्चा नहो, तुम मत डरो, और न थर थराओ, और न तुम्हारा परमिश्वर यहोवा, तुम्हारे शत्रों से युद्ध करने, और तुम्हे बचाने के लिए तुम्हारे संग-संग चलता है, फिर सरदार सिपायों से यह कहे, कि तुम में से कौन है, जिसने नया घर बनाया हो, और उसका समरपन न किया हो, तो तु वह अपने समरपन करे, और कौन है, जिसने दाक किबारी लगाए हो, परंतु उसके फल न खाये हो, वह भी अपने घर को लव जाए, ऐसा न हो कि वह संग्राम में मारा जाए, और दुसरा मनुष्य उसके फल खाये, फिर कौन है, जिसने किसी स्त्री से ब्याह की बात लगाए हो, परंत तू उसको ब्याह न लाया हो। वह भी अपने घर को लव जाए। ऐसा न हो कि वह युद्ध में मारा जाए और दुसरा मनुष्य उससे ब्याह कर ले। इसके अलावा सरदार सिपाईयों से यह भी कहे कि कौन-कौन मनुष्य है जो डरपोक और कच्छे मन के है। वह भी अपन प्रधान सिपाईयों से यह कहे चुके तब उन पर प्रधानता करने के लिए स्यनापतियों को नियुक्त करे। जब तू किसी नगर से युद्ध करने को उसके निकट जाए तब पहले उससे संधी करके उसका समाचार दे। और यदि वह संधी करना अंगीकार करे और तेरे लिए अपने फाटक खोल दे तब जितने उसमें हो वह सब तेरे आधिन होकर तेरे लिए बेगार करने वाले ठेरे। परंतु यदि वे तुझसे संधी न करे परंतु तुमसे लड़ना चाहे तो तू उस नगर को घेर लेना और जब तिरा परमेश्वर यहोआ उसे तेरे ह साथ में सव दे तब उसमें के सब पुरुशों को तलवार से मार डालना परंतु स्त्रिया और बालबच्चे और पशु आधी जितनी लूट उस नगर में हो उसे अपने लिए रख लिना और तेरे शत्रों की लूट जो तेरा परमेश्वर यहोआ तुझे दे उसे काम मिला इस प्रकार उस नगर से करना जो तुझ से बहुत दूर है और इन जातियों के नगर नहीं है परंतु जो नगर इन लोगों के है जिनका अधिकारी नेता तेरा यहोआ परमेश्वर तुझको ठहराने को पर है उनमें से किसी प्रानी को जीवित न रख छोड़ना परंतु उ अवश्च सत्यनाश करना अर्थाद हित्यों, एमोरियों, कनानियों, परीजियों, हिब्ब्यों और यविसियों को जैसे कि तेरे परमिश्वर यहोआ ने तुझे आग्या दिये है कि जितने घिनने काम वे अपने देवताओं की सेवा में करते आये है वैसा ही करना तुमें असी नगर को जीतने के लिए उसे बहुत दिनों तक घेरे रहे तब उसके व्रुक्षों पर कुलाड़ी चला कर उन्हें नाश न करना, क्योंकि उनके फल तेरे खाने के काम आएंगे, इसलिए उन्हें न काटना. क्या मैदान के व्रुक्ष भी मनुश है कि तू उनको भी गेर रखे, परन्तु जिन व्रुक्षों के विशे में तू यह जान ले कि इनके फल खाने के नहीं है, तो उनको काट कर नाश करना, और उस नगर के विरुद्ध उस समय तक कोट बांधे रहना, जब तक वह तेरे